ये वीडियो होने वाली है कार्य शिक्षा के इकाई चार की, जिसका नाम है कार्य शिक्षा में मूल्यांकन, यानी इवैल्यूएशन। ये जो यूनिट फोर है, ये पूरा आपका इवैल्यूएशन के ऊपर है कार्य शिक्षा का। और हाँ, जो आर्ट एजुकेशन है हमारा कला शिक्षा, वहाँ पे भी हमारा एक यूनिट जो है वो पूरा का पूरा मूल्यांकन के ऊपर ही है। तो आप अगर उस वीडियो को भी देख लेते हैं तो वो और ये दोनों ही कहीं ना कहीं सिमिलर है, तो आपको आंसर्स बनाने में इजी होगा। तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देख लें। फिलहाल हम ये करते हैं कार्य शिक्षा का इकाई चार, जिसका पहला टॉपिक हमारे पास आता है सतत व व्यापक मूल्यांकन। बिल्कुल सेम ये टॉपिक जो है वो आर्ट एजुकेशन वाले में भी है, सतत और व्यापक मूल्यांकन, जिसे कॉन्टिन्यूअस और कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन भी कहते हैं इंग्लिश में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सतत मूल्यांकन की, क्योंकि ये दोनों ही टर्म्स अलग अलग हैं और हमें जो है इसका डिफरेंस मालूम होना चाहिए। सतत का मतलब होता है कॉन्टिन्यूअस, यानी लगातार, निरंतर विकास प्रक्रिया से ये संबंधित है। ये बिना किसी रोकथाम या अंतराल व व्यवधान के निरंतर चलती रहती है। मतलब ऐसा इवैल्यूएशन जो हम कंटिन्यू करते रहते हैं, रोज बच्चा कुछ भी काम कर रहा है हम साथ ही साथ उसको देखते हैं, इवेल्युएट करते हैं कि आप ये गलती कर रहे हो, इसे ठीक करो। तो ये होता है हमारा सतत मूल्यांकन। सतत मूल्यांकन में सीखने से संबंधित विभिन्न तथ्यों, व्यवहारगत परिवर्तनों व परिणामों आदि को एकत्रित कर उनका अवलोकन किया जाता है, यानी ऑब्जर्वेशन किया जाता है। छात्रों द्वारा की गई प्रगति का निर्धारण किया जाता है, ये तो दोनों में ही होता है। छात्रों की त्रुटियां पहचान कर अवगत कराना, ये भी दोनों ही मूल्यांकन में होगा, चाहे वो सतत हो या व्यापक, क्योंकि मूल्यांकन का मेन मकसद ही होता है हम बच्चों की गलतियों को निकालें। समय समय पर छात्रों के व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले तत्वों का अवलोकन करना, यानी टाइम टू टाइम, क्योंकि ये कॉन्टिन्यूअस हमारा इवैल्यूएशन है तो हम टाइम टू टाइम इसमें जो है इवेल्युएट कर सकते हैं। अब ये देखिए कि सतत मूल्यांकन के लाभ क्या क्या हैं। कंटिन्यू अगर हम इवेल्युएशन करते हैं तो इससे क्या बेनिफिट होता है। ये कमी व गलती बहुत ही जल्दी दूर कर सकता है। क्यों? क्योंकि हमें जितनी जल्दी इवैल्यूएशन करेंगे उतनी जल्दी उसकी गलती पता चल जाएगी। दूसरी चीज, समय, धन और प्रयत्न की बचत होती है। बिल्कुल उत्तरदायित्व की भावना का विकास होता है, गलतियां आगे तक नहीं जाती और कुशलता आती है। तो ये इसके कुछ लाभ हैं। आगे चलते हैं व्यापक मूल्यांकन की तरफ, कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। ये क्या होता है? ये होता है छात्रों की विभिन्न दिशाओं में मूल्यांकन। विभिन्न दिशाओं का मतलब हो गया छात्र को हर तरीके से इवेल्युएट करना, वो पढ़ कैसा रहा है, साथ ही साथ उसका नेचर कैसा है, साथ ही साथ वो दूसरों से बात कैसे कर रहा है, साथ ही साथ वो असेंबली में कैसे बोलता है, मतलब कि चहुमुखी विकास के लिए ये वाला इवेल्युएशन किया जाता है।
इसका जो मेन मोटिव होता है सर्वांगीण विकास से संबंधित होता है। इसमें सामाजिक, व्यवहारिक, मानसिक और सभी मूल्यांकन किया जाता है। इसमें व्यवहार कैसा है, उसका मानसिक संतुलन कैसा है, शारीरिक संतुलन कैसा है, भावात्मक कैसा है, वो ये सारी चीजें इसमें इवेल्युएट की जाती हैं। कक्षा की विभिन्न क्रियाओं में भागीदारी द्वारा मूल्यांकन, क्योंकि कक्षा में बहुत सारी क्रियाकलाप किया जाते हैं ना, सहगामी क्रियाएं कराई जाती हैं विद्यालय में, कॉम्पिटिशन्स हो रहे हैं, dance competition, singing competition, writing competition, तो इन सब के जरिए हम ये मूल्यांकन कर सकते हैं। अब इसके लाभ क्या होते हैं ये भी देख लीजिए कि ये छात्रों के व्यक्तित्व से जुड़ा है तो फिर व्यक्तित्व विकास होता है, व्यक्तित्व विकास में सहायक, त्रुटि पर नियंत्रण कर सकता है, किसी भी पक्ष को हम इसमें नजरअंदाज नहीं करते, उद्देश्यों की प्राप्ति में ये सहायक सिद्ध होता है। अगला टॉपिक है पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो भी हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन अब ये कार्य शिक्षा के अंदर आया हुआ है तो हम इसको दोबारा से पढ़ेंगे। तो ये होता है निश्चित समय अवधि में विद्यार्थी द्वारा किए गए कार्य का संग्रहण, यानी ये टाइम पीरियड के अंदर बच्चे ने क्या क्या काम किया उसका जो लेखा जोखा है वो हमारा पोर्टफोलियो होता है। एक विशेष दर्शकों को ध्यान में रखकर किसी समारोह में किए गए प्रदर्शन के लिए बनाई गई वस्तुओं के फोटोग्राफ से अधिक समृद्ध हो जाता है। मान लीजिए कि प्रोग्राम हुआ, कोई फंक्शन हुआ जहाँ पे फोटोग्राफ्स भी खींची गई, तो अगर अगर जो पोर्टफोलियो हम बनाते हैं टाइम का, समारोह का, तो अगर हम उसमें फोटोज वगैरह लगाते हैं तो वो ज़्यादा इम्प्रेसिव लगता है। पोर्टफोलियो का मतलब ही होता है पिक्चर्स वगैरह उसमें होने चाहिए। दूसरी चीज, पोर्टफोलियो विद्यार्थी की एक या अधिक क्षेत्रों में उनकी प्रगति और उपलब्धि को प्रदर्शित करता है। मतलब जरूरी नहीं है कि इसमें सिर्फ उनके एग्जाम के ही मार्क्स मार्क्स होंगे, ठीक है, इसमें जो है उनके जितने भी उन्होंने क्रियाकलाप किए हैं उन सब के बारे में लिखा होगा। अगली चीज की पोर्टफोलियो जो है किसी भी संस्था या व्यक्ति द्वारा किए गए निवेशों का उचित संयोजन या संग्रहण होता है। बिल्कुल ठीक, <coughs> चाहे कोई संस्था हो या कोई इंसान, अगर वो किसी भी समारोह को या किसी भी टाइम पीरियड में उसने कोई चीज ऑब्जर्व की है तो वो उसको संग्रहण करके रखना चाहता है ताकि बाद में प्रदर्शित कर सके, दिखा सके, तो हम पोर्टफोलियो बना सकते हैं। मान लीजिए मैंने कोई मैरिज इवेंट जो है वो अटेंड किया, तो मैं क्या करूंगी, उससे संबंधित चीजें मैंने लिखी, कितने बजे क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या स्पेशल चीजें थी, और फिर फोटोग्राफ्स वगैरह लगाकर अगर मैं पोर्टफोलियो बना दूं तो कल को मैं किसी और को जब वो प्रदर्शित करूंगी तो वो इंसान भी उस पूरे इवेंट को बिल्कुल मेरी ही तरह समझ पाएगा। तो ये एक एग्जाम्पल हो सकता है। आगे चलते हैं पोर्टफोलियो का महत्व। तो क्या इंपॉर्टेंस है इसकी कि कार्य शिक्षा में निहित सामग्रियों को सुंदर व व्यवस्थित रूप में रखना, क्योंकि कार्य शिक्षा पूरा प्रैक्टिकल वर्क होता है, तो इसमें जो भी बच्चा सामग्री बनाता है अब वो उसे लेके यहाँ वहां तो नहीं डोलता रहेगा, या फिर जो कुछ सामान ऐसे होते हैं जैसे आटे के दिए बना लिए हैं, या फिर चावल से कुछ बनाया है, तो एक टाइम के बाद वो चीज़ें खराब हो जाती हैं, तो वो लाइफ टाइम तो नहीं रह सकती। तो ऐसे में अगर हम उसका पोर्टफोलियो बना लेते हैं, उसको पिक्चर खींच के रख लेते हैं, उसके बारे में लिख लेते हैं, तो ये हमारे कार्य शिक्षा में बड़ा बड़ा ही इम्पोर्टेंट काम करता है पोर्टफोलियो। आगे चलते हैं कि इसमें सामग्री व कार्य की गुणवत्ता आदि जानकारी मिल जाती है। कार्य शिक्षा सामग्री को एक से दूसरे स्थान पर ले जाना भी इजी होता है। अगर आपने बहुत बड़ी सी कोई मशीन बनाई है तो आप वो मशीन लेकर नहीं जा सकते, तो आप अगर उसका पोर्टफोलियो बनाते हैं, उस हर एक पार्ट की फोटोग्राफ लगाते हैं, तो कहीं ना कहीं वो उस मशीन का ही प्रतिरूप कहलाएगा। चीज़ों को व्यवस्थित रूप से रखना सिखाता है हमारे पोर्टफोलियो, और सृजनात्मक कौशल का भी विकास होता है, क्योंकि पोर्टफोलियो तैयार करते हुए बच्चे तरह तरह की सृजनात्मक गतिविधियां भी उसके अंदर करते हैं। आगे चलते हैं, पोर्टफोलियो का उपयोग क्या उपयोग है इसके, तो कार्य शिक्षा व कला शिक्षा दोनों में ही ये उपयोगी है, क्योंकि कला शिक्षा में भी हम आर्ट से रिलेटेड चीजें बनाते हैं, चाहे वो पेंटिंग हो, चाहे वो ड्राइंग हो, चाहे वो स्केच हो, तो फिर ये कार्य शिक्षा और कला शिक्षा दोनों के लिए ही इम्पोर्टेंट है, उपयोगी है। अनुपयोगी सामग्री का प्रयोग कर अनेक सजावटी वस्तुएं बनाना। पोर्टफोलियो और क्यों उपयोगी कि जो अनुपयोगी वस्तुएं होती हैं, जैसे शादी के कार्ड आते हैं, फिर वो एक टाइम बाद हमारे लिए किसी काम के नहीं रहते, कुछ मोतियां वगैरह होती हैं, मैच स्टिक्स होते हैं, मैच बॉक्स होते हैं, तो उन सबको इस्तेमाल करना भी ये सिखाता है। आगे कार्य शिक्षा जो है, कार्य शिक्षा व कला शिक्षा में जो चित्र सामग्री होती है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में भी पोर्टफोलियो उपयोगी होता है। रिपोर्ट्स व कागजातों को ये सुव्यवस्थित रखता है, इधर उधर फैलने या खोने से बचाता है। पोर्टफोलियो द्वारा हम अपनी बनाई गई सामग्री को प्रदर्शित कर सकते हैं। हमने कोई सामग्री बनाई है, हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं पोर्टफोलियो के द्वारा। आगे चलते हैं, यहाँ पे मैंने फॉर्मेट दिया हुआ है पोर्टफोलियो का, क्योंकि कई बार पेपर में ये भी आ जाता है, क्योंकि हमारा वो जो work education सब्जेक्ट है ये प्रैक्टिकल है, तो इसका आधे मार्क्स तो प्रैक्टिकल के ही होते हैं, साथ ही साथ जो थ्योरी होती है ना उसमें भी हमसे ये फॉर्मेट वगैरह पूछ लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पोर्टफोलियो का प्रारूप या फॉर्मेट दे रखा है। तो इस तरीके से होता है कुछ कि पहले जो होता है सामान्य जो जानकारी होती है, जैसे विद्यालय का नाम, कक्षा, छात्र का नाम और समस्या क्षेत्र, जो जो प्रॉब्लम्स हमें पोर्टफोलियो अध्ययन करने के बाद मिली। तो इस तरीके से जो है इसका फॉर्मेट होता है। क्रम संख्या पहले आती है वन टू थ्री जो भी आएगा, फिर डेट आएगी, किस डेट को क्या किया है उस बच्चे ने, बच्चे के कार्य का नाम क्या, एक तारीख को बच्चे ने, क्रम संख्या वन, डेट वन, बच्चे ने क्या किया, वो कोई भी चीज उसने तैयार की। अनिवार्य क्रियाकलाप और वैकल्पिक क्रियाकलाप, यानी कौन से ऐसे असेंशियल एक्टिविटीज थी जो उसने की और कौन सी ऑप्शनल जो अपनी मर्जी से की। उसके बाद आपने ग्रेड क्या दिया, फिर शिक्षक के हस्ताक्षर आएंगे, फिर अभिभावक के हस्ताक्षर और लास्ट में टीचर द्वारा टिप्पणी भी दी जाएगी कि कहाँ पे क्या कमी रही या फिर क्या बहुत ही अच्छा रहा। तो इस तरीके से तैयार होगा हमारा पोर्टफोलियो।
आगे चलते अगला टॉपिक है प्रैक्टिकल फ़ाइल। तो प्रैक्टिकल फ़ाइल तो मतलब आप लोग सभी जानते हैं कि प्रैक्टिकल फ़ाइल क्या है। हम बना बना के मतलब थक जाते हैं जब कोई टीचर ट्रेनिंग पे होता है या d.el.ed करता है या बीएड करता है तो मतलब बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल काम उनको करना होता है प्रैक्टिकल फ़ाइल में। तो ये क्या होता है, प्रैक्टिकल फ़ाइल क्यों बनवाई जाती है, कैसे होती है, ये सारी चीज़ें हम शुरू से ही बनाते आ रहे हैं, स्कूल टाइम पे भी बनाते हैं, लेकिन अभी हमें उनके बारे में लिखना पड़ेगा। तो प्रैक्टिकल फ़ाइल क्या होती है कि व्यवहारिक ज्ञान व प्रयोगात्मक कार्य। देखिए, जो व्यवहारिक ज्ञान होता है या कुछ सीखा हमने या फिर कोई प्रैक्टिकल काम है कि वोल्केनो कैसे फटता है, कैसे काम करता है, उसको जब हम फ़ाइल के अंदर लिख देते हैं, वोल्केनो की फ़ोटो लगा देते हैं एक साइड और दूसरी साइड उसके बारे में इंफॉर्मेशन लिख देते हैं, तो हम क्या करते हैं, वो प्रैक्टिकल फ़ाइल तैयार करते हैं। ये विद्यालय के अंदर व बाहर कुछ भी हो सकता है, है ना। जैसे मैंने वोल्केनो का एग्जाम्पल दिया। आगे विभिन्न प्रकार की क्रियाओं द्वारा प्राप्त ज्ञान को लिखित रूप में सुरक्षित या रिकॉर्ड रखने के लिए प्रयोगात्मक कार्य कोई एक फ़ाइल को तैयार किया जाता है। बिल्कुल कि जब आप कोई भी काम क्रिया द्वारा सीखते हैं या फिर ज्ञान अर्जित करते हैं और उस ज्ञान को आप लिखित रूप में रिकॉर्ड करके रख देते हैं तो आपकी प्रैक्टिकल फ़ाइल बन जाती है। देखिए, ये दो शब्द से मिलके बना है, प्रैक्टिकल जो कि हम हाथों से करते हैं और साथ में ऐड हो गया फ़ाइल, लेकिन अब वो हाथों से किया गया जो काम है वो कहाँ चला गया, फ़ाइल के अंदर। बिल्कुल। आगे ये कौन कौन से सब्जेक्ट में आता है, इंपॉर्टेंट होता है, विज्ञान में, कला में हम बनाते हैं, कार्य शिक्षा में, गृह विज्ञान, होम साइंस में प्रैक्टिकल फ़ाइल बनती हैं, पाक कला जो कुकिंग वाली होती है वो, बागवानी, हस्तकला। इसके अलावा जो हमारे टीचिंग कोर्स होते हैं जैसे d.el.ed और बीएड, इनमें भी क्या बहुत सारी प्रैक्टिकल फाइल्स बनाई जाती हैं। आगे चलते हैं, ये जो प्रैक्टिकल फाइल्स हैं इनके उद्देश्य क्या हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, अगर बात करें तो इससे संज्ञानात्मक विकास होता है, भावात्मक विकास, क्रियात्मक विकास, प्रदर्शन करने की कला आती है, विभिन्न उपकरणों का प्रयोग करना सीखते हैं, उत्पाद करने का कौशल आता है, टीम वर्क होता है, कई बार टीम वाइज बनाई जाती है प्रैक्टिकल फ़ाइल, उत्तरदायित्व की भावना आती है, सृजनात्मकता आती है और चरणबद्ध आरेखीय प्रस्तुतिकरण कि किस तरीके से हम फ़ाइल के अंदर जो है प्रेजेंटेशन करेंगे। सबसे पहले इंट्रोडक्शन आता है किसी भी टॉपिक को जब हम फ़ाइल बनाते हैं तो फिर क्या आएगा, फिर क्या आना चाहिए, एंड में रिजल्ट क्या है, फिर आप इस बारे में क्या सोचते हैं, तो ये चरणबद्ध तरीके से काम चलता है। बात करें अगर नरेशन की तो सबसे पहले उचित प्रारंभ होना चाहिए आपकी फ़ाइल का, यानी कि इंट्रोडक्शन। उससे भी पहले क्या आता है कि आपका सारा जानकारी आती है, आपका नाम, रोल नंबर वगैरह।
उसके बाद व्याख्या होनी चाहिए, फिर अनिवार्य बिंदुओं का प्रयोग हो, ऐसा नहीं कि कहानी की तरह लिखे जा रहे हैं, उनके जो टॉपिक्स जो है हाईलाइटेड होने चाहिए। आलोचनात्मक मूल्यांकन, अब प्रैक्टिकल फ़ाइल के अंदर आपने जो काम किया, अदर्स ने जो काम किया या फिर जो काम लिखा हुआ है, आप उसका इवेल्युएशन करेंगे और फिर मिला जुला आंसर लिखेंगे। अगली चीज और क्या होता है फ़ाइल में, आरेखीय प्रस्तुतिकरण। सिर्फ रिटर्न वर्क नहीं होता, उसके अंदर डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन भी होती है, जैसे हम ग्राफ लगा देते हैं, पाई चार्ट बना देते हैं, हिस्टोग्राम बना देते हैं, पिक्टोग्राम में पिक्चर्स लगा देते हैं, बार आरेख बना देते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो पूरा प्रैक्टिकल फ़ाइल है वो रेडी हो जाता है। तो ये हमारा यूनिट फोर था कार्य शिक्षा का।